हेलो फ्रेंड्स, मैं ब्रजभूषण शर्मा स्वागत करता हूं अपने YouTube channel Brij future point में। हमारे Lo Shu Grid के अंदर, हमारी डेट ऑफ बर्थ के अंदर एक नंबर का बा किसी भी नंबर का बार बार रिपीट होने से क्या प्रभाव जाता है, इसके बारे में आप विस्तार से मैं आपको बात करना चाहता हूं कि रिपीट कैसे हो सकता। अब मैं बताना चाहता हूं, Lo Shu Grid में कई बार बहुत बार नंबर रिपीट हो जाते हैं। Lo Shu Grid इस प्रकार एक ग्रिड होती है four nine two three five seven eight one six, जिसमें नंबर होते हैं four nine two three five seven eight one six. Example, जैसे किसी की डेट ऑफ बर्थ एक एक उन्नीस सौ इकहत्तर है, तो इस डेट ऑफ बर्थ में एक नंबर चार बार रिपीट हो रहा है। ये रिपीट नंबर कहलाएगा एक नंबर। अगर एक बार आता है तो ऐसा व्यक्ति इंट्रोवर्ट, अंतर्मुखी होता है, और एक नंबर दो बार आता है तो व्यक्ति कम्युनिकेटिव होता है। अगर एक नंबर तीन बार आता है तो ऐसा व्यक्ति बातूनी होता है। जब नंबर एक बार हो तो अच्छा, दो बार हो तो बहुत अच्छा, और तीन बार हो तो खराब, और चार बार हो तो उससे ज़्यादा खराब। हर नंबर का अपना एक महत्व होता है, हर नंबर का। अब मैं बताता हूं नंबर दो, अगर एक बार है तो ऐसा व्यक्ति सेंसिटिव, संवेदनशील होता है। अगर दो बार आता है तो ऐसा शक्ति ब्राइट, चमकदार होती है। अगर तीन बार आता है, दो नंबर तीन बार आता है तो ऐसा व्यक्ति वेरी सेंसिटिव होता है और हर बात को दिल से लगा लेता है। अगर तीन नंबर एक बार आता है तो ऐसा व्यक्ति एक्सीलेंट, बहुत जबरदस्त होता है। अगर तीन नंबर दो बार रिपीट होता है तो ऐसा व्यक्ति क्रिएटिव होता है। और अगर तीन नंबर तीन बार होता है तो ऐसा व्यक्ति इमिग्रेशन होता है, उसकी कल्पनाशील होता है। नंबर चार एक बार रिपीट होता है, नंबर चार rahu का नंबर होता है, स्टेबिलिटी, स्थिरता होती है। अगर चार नंबर दो बार होता है तो ऐसा व्यक्ति प्रैक्टिकल और अमीर होता है। नंबर चार अगर तीन बार आता है तो ऐसा व्यक्ति हार्ड वर्किंग होती है और हार्ड वर्कर होता है। मैंने समझाया। नंबर पांच, नंबर पांच अगर एक बार रिपीट होता है, बुध का नंबर होता है, एक बार रिपीट होता है तो ऐसा व्यक्ति केयरिंग नेचर का होता है। नंबर पांच अगर दो बार रिपीट होता है तो ऐसा व्यक्ति बैलेंस होता है। अगर पांच नंबर तीन बार रिपीट होता है तो ऐसा व्यक्ति डिटरमाइंड, अपने लक्ष्यों को निर्धारित करता है। नंबर छः अगर एक बार रिपीट होता है तो ऐसा व्यक्ति एडवाइजर बहुत अच्छा होता है। नंबर छः अगर दो बार रिपीट होता है तो ऐसा व्यक्ति सबके सामने मूल प्रवृत्ति दिखा दिखाता है। नंबर छः अगर तीन बार रिपीट होता है तो ऐसा व्यक्ति उच्च स्वभाव का होता है।
नंबर सात ketu का नंबर होता है। नंबर सात अगर एक बार होता है तो ऐसा व्यक्ति गुड, ठीक है, गुड अच्छा विद्यार्थी होता है, रनर होता है। अगर सात नंबर दो बार रिपीट होता है तो ऐसा व्यक्ति स्पिरिचुअल आध्यात्मिक में रुचि रखता है। सात नंबर अगर तीन बार रिपीट होता है तो ऐसा व्यक्ति अपना नुकसान से सीखता है। मैदान में अकेले डटे रहने का साहस रखो, फिर चाहे पूरी दुनिया आपके खिलाफ हो जाए। बातें बड़ी नहीं हुआ करती, हम सोच समझ कर उन्हें बड़ा बना देते हैं। मंजिल मिले ना मिले ये तो मुकद्दर की बात है, हम कोशिश भी ना करें ये तो गलत बात है। दुख और तकलीफ इंसान को परेशान करने के लिए नहीं बल्कि उसकी योग्यता और आत्मविश्वास का इम्तिहान लेने के लिए आती है। अगर बाज की तरह उड़ना है तो कबूतरों का साथ छोड़ना पड़ेगा। हौसला और घोंसला मत छोड़िए, सब सही हो जाएगा। सात नंबर के बारे में अगर तीन बार रिपीट होता है तो ऐसा व्यक्ति अपने नुकसान से कुछ सीखता है। नंबर आठ, नंबर आठ एक बार रिपीट होता है तो ऐसे व्यक्ति के पास बहुत ज्ञान होता है। नंबर आठ अगर दो बार आता है तो ऐसा व्यक्ति अमीर और उसके पास प्रॉपर्टी अच्छी होती है, उसे खानदान की प्रॉपर्टी भी मिलती है। उस व्यक्ति के अंदर ईगो नहीं होती, उसमें नशे की आदत नहीं होती। अगर नंबर तीन बार रिपीट होता है तो मोटिवेशन भौतिकवादी होता है। नंबर नौ, नंबर नौ अगर एक बार आता है तो बहुत व्यक्ति बहुत बुद्धिमान होता है। अगर नौ अंक दो बार होता है तो व्यक्ति फेमस होता है। नौ नंबर तीन बार आता है तो व्यक्ति सबको देने वाला होता है। अगर एक नंबर से नौ, एक से नौ नंबर एक से ज़्यादा बार रिपीट होता है तो अच्छा इम्पैक्ट प्रभाव नहीं। अब मैं बता रहा हूँ ये तो कुछ हमारी एक नकारात्मक सोच की या कोई बातें की या कमी भी हो सकती है। अब इसके बारे में कुछ रिमेडी बताना चाहता हूँ। एक नंबर रिपीट होने पर सूर्य को जल दें, सोना, रूबी, नग और गोल्डन कलर ना पहने। नंबर दो रिपीट होने पर दूध चावल दान करें, कपड़े दान करें और सिल्वर मोती और सिल्वर कलर ना पहने। नंबर तीन रिपीट होने पर, रिपीट होने पर ये सारे के सारे उपाय बता रहा हूं। एक नंबर रिपीट, दो नंबर रिपीट और तीन नंबर रिपीट। पीली चीजों का दान करें, दाल, फल, कपड़े गुरुवार के दिन और पीली वस्तुओं का उपयोग कम करें। नंबर चार रिपीट होने पर उपाय, बाजरा पक्षियों को खिलाएं, black and brown colour provide करें। नंबर पांच रिपीट होने पर गाय को हरा चारा खिलाएं, हरी चीजों का दान करें और हरी वस्त्रों को पहनने से बचें। नंबर छः, सफ़ेद मीठी चीज़ों का दान करें। चीनी, चावल, मिठाई, सफ़ेद कपड़े का दान करें और सफ़ेद वस्तुओं का प्रयोग करें। नंबर सात, ब्लैक और व्हाइट कुत्ते को रोटी खिलाएं। ग्रे कलर पहनने से बचें। नंबर आठ, काले चीज़ों का दान करें। काले जूते शनिवार के दिन दान करें। नीली और काली चीज़ों का प्रयोग ना करें। नंबर नौ, लाल रंग की चीज़ों का दान करें, जैसे मसूर की दाल, जरूरतमंद के कपड़े, लाल रंग की चीज़ों का प्रयोग करें, कम करें। दोस्तों, मैंने एक से लेकर नौ नंबर तक के बारे में आपको बताया। नमस्कार दोस्तों, जय हिंद।